नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम टू अमरिता डेली लाइफ, आज डिनर में कुछ लोग आने वाले थे, तो मैंने सोचा, फ्रीज में रखे हुए थोड़े से ही चिकन का जो बोनलेस है ना, उससे मैं कुछ अलग रेसिपी बनाऊंगी, बच्चे आने वाले थे, तो आज मैंने चिकन का ये मेट बॉल करी, इसके लिए चिकन का थाई का जो है ना थाई फिलेट का जो बोनलेस पीस मैंने यूज किया है, अच्छे से इसको मिक्सी में ऐसे ही पेस्ट बना लेजिए, तो अब कुछ इंग्रेडियेंट्स एट करना है, घर में जो मौजूद है ना, उनमे इसे अडाम से बन जाता है, मैंने इसमें जो एड किया है, वो है कश्मीरी रेच चिली पाउडर, घर में कुटा हुआ, जीरा, धनिया, मिक्स पाउडर, और थोड़े से नमक, और अध्रक और लेसन का बिलकुल बारिक चॉप किया हुआ, जो पीस है, थोड़े से मैंने इस फ्रेश वाला, बहुत ही अच्छा होता है, और भी सॉफ्ट बनता है, और थोड़े से मैंने कॉर्ण फ्लावर एट किया है, अगर कॉर्ण फ्लावर ना हो तो आप ब्रेट करम भी थोड़े से यूज़ कर सकते हैं, जादा मत डालना, नहीं तो यह हार्ड बन जाएगा, ल कोई भी अपने हिसाब से ले सकते हैं, मैंने लिया है, मस्टरड अल, अगर मस्टरड अल अपको पसंद नहीं, आप वाइट अल से भी बना सकते हैं, ग्रेवी बनाने के लिए मैंने कुछ चटपटा चीज लिया है, जैसे की धनिया का पत्ता और जो ग्रीन चीलिस, उसको में यूज कर रही हूं, थोड़ा साना डिफरेंट बनेगा, जैसे हम लोग हर रोज कीचन का मर्चिकन रेसिपी जब बनाते हैं, तो उसमें हम लोग जो मसाला यूज करते हैं, थोड़ा हट के बनाने के लिए, मैंने धनिया का पत्ता जो है, उसको ग्रेवी में यूज करन करना है फ्रेंट्स, जादा फ्राई बिल्कुल नहीं करना, तो ये जटपट हो जाएगा, अब जो है न, मैंने पहले से ही कुछ ओनियन, गार्लिक और अद्रक का स्मूथ पेस्ट बनाया था, टमाटर का भी खूट के रखा था, तो उसी से हमें ग्रेवी बनाना है, तो ये जो है न, रेसिपी, ये आप फ्राई तक भी कर सकते हैं, स्टार्टर के हिसाब से सर्फ कर सकते हैं, अगर बच्चे आने वाले हैं, या फिर कुसी को टिफिन में बच्चों को देना है, अगर आप राइस के साथ सर्फ करना चाहते हैं, या पराठे के साथ, तो आपको ऐसे इसको रेवी में डाल की भी बना सकते हैं थोड़ा डिफ्रिंट बनेगा क्योंकि संडे को था और बाडिश भी हो रहा था मैंने सोचा चलो आज घड में जो है न उसी से कुछ बनाएंगे और सभी लोग बहुत पसंद किये तो फिर मैंने सोचा कि ठीक है आपके साथ भी वीडियो शेयर कर लेती हूँ और यह देख सकते हैं यह हो चुका है अल्मोस्ट तो अभी मैं इसको निकाल लूँगी और पैन मैं नहीं चेंज कर रही हूँ इसी पैन में मैं ग्रेवी बनाऊंगी और ओयल भी नहीं ज़्यादा डालना है मुझे जो ओयल है न काफी है तो एक चीज है जो है चिकन का थाई फिलेट बॉनलेस आप यूज करना उसका उस पोर्शन में सॉफ्ट मीट रहता है और दूसरा चीज है कॉर्ण स्टार्च, कॉर्ण फ्लावर, मैदा जो भी आप यूज कर रहे हो मिक्स बॉल बनाने के लिए जादा बिल्कुल मत यूज करना डालना मत क्यूंकि हार्ड बन जाएगा फिर बॉल्स फिर ग्रेवी अंदर तक नहीं जाएगा अभी हल्दी पावडर डाल रही हूँ मैंने थोड़ा सा एट किया है कश्मीरी रेट चिली पावडर भी एट करेंगी ग्रेवी बनाने के लिए तो ओनियन और टमाटर जो मैंने चॉप करके रखा था थोड़ा सा लेसन का भी पेस्ट है इसमें उसी को अच्छे से चला के ना मैं कूप कर रही हूँ जब तक पेल ना छोड़े जैसे हम लग हर ग्रेवी बनाते हैं यह पैसे भी बहुत जल्दी बनके तयार होता है अगर आपको ग्रेवी जादा चाहिए तो पानी जादा आप एड़ कर सकते है वो आपके हिसाब से तिखा जादा चाहिए तो आप रेट चिली पावडर एड़ कर सकते है मैंने मेडियम चिली यूज किया है, अब धरिया का जो पेस्ट मैंने बनाया था, धन्यापत्ता का, वो मैंने एड़ किया है, क्योंकि इसमें काफी सारी चिली एड़ किया हुआ था, तो अलग से मैंने चिली नहीं एड़ कर रही हूँ, एक ग्रिणिश लूप आ रहा है, देख रहे हैं न, प которой I sat in low flame में करना है friends, अभी मैंने अड़ किया है गड़म मसाला powder, आफारेस्ट वाला, मैं एवरेस्ट ही प्रिफर करती हूँ, ऐसे नहीं मैं कोई brand का advertisement कर रही हूँ, चिलीए ज़ज़दी बनके का तयार हो झाएगा थोड़ा सा धक के पकाना है जस्ट और इसको अगर जादा कम ग्रेवी बनाना है तो मैंने पहले जैसे बोला है पानी कम जादा आप कर सकते हो यह आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा मैं धक दूँगी बस दो मिनट के लिए ही धकना है आप इससे कम भी कर सकते हो तो जादा नहीं पकाना है इसको लास्ट जो स्टेप है मैं इसमें बाटर यूज किया है आप फ्रेश क्रिम भी यूज कर सकते हो अगर चाहो तो ठीक है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो बिलकुल एक लाइक जरूर कर दीजिएगा चिकन की तो बहुत सारे रेसिपी आप कभी ट्राइ कीजिएगा यह अब सबको पसंद आएगा सबको अच्छा लगेगा और मेरे घर में सभी को पसंद आया है और ग्रेवी आप दूसरे किसी भी तरह से बना सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे ही में मीट बॉल्स स्टार्टर हिसाब से भी सर्फ कर सकते हैं नहीं तो इसको बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं तो अगर आपके पास कम इंग्रेडियन है जैसे इसका में इंग्रेडियन था मेरे पास बॉनलेस चीकन थाई थाई फिलेट का पिस तो उससे मैंने जादा लोगों के लिए यह रेसिपी बना लिया है इससे क्वां पास बना था तो ऐसे भी आप ग्रेवी ट्राइ कर सकते हैं अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो बिलकुल सब्सक्राइब टो माई चैनल और बिलको ओन रखना ताकि मेरे सारे वीडियो आपके पेज में बिलकुल सबसे पहले आ जाए मेरे चैनल में आपको रेसिप शो या फिर कोई ब्लॉग शो में तब तक के लिए बाई बाई सब लोग स्वस्थ रहिए अच्छे रहिए और हस्ते मुस्कुराते रहिए झालिव लोगा चैनल